अब बात करेंगे म्यूचल फंड की म्यूचल फंड में कुछ नए कोश्चन आई हुए है क्या अगर देखा जाए तो एक्जाम में 2023 का एक कोश्चन है हाला कि एक कोश्चन मैंने समझाया था करवाया भी हूँ पर बच्चो याद नहीं है और बच्चो को मेंने होमवक दे दिया था ऐसा नहीं है और कोई शक्की बात नहीं कोश्चन बहुत अच्छा था एसे आसा आसानी से नहीं बनता कोश्चन तो लिखा था Mr. Potential has investment into mutual fund, the following information is available, alpha दे रखा है, percentage में, alpha समझते हो न, alpha, हाँ सर, alpha, alpha, Jensen, alpha, सर, alpha होता था, Rp-R, कितना कमाया, कितना कमाना चाहिए था, यार देखो मैं concept नहीं करवा रहा हूँ, सर, trainer ratio क्या होता था, trainer ratio होता था, sharp ratio होता था, trainer ratio क्या होता था, सर, trainer ratio होता था, Rp-RF, trainer में नीचे क्या जाता था, बीटा, और sharp ratio में क्या था, Rp-RF, divided by क्या होता था, standard deviation, पर trainer ratio के साथ, percentage नहीं लगाया, भाई, सुन लो, सुन लो, सुन लो, सुन लो, this is most important, trainer ratio में divided by 100 करके दिया हुआ, यह मैंने पहले भी बताया था, actual में trainer ratio होना चाहिए था, 0.0714 into 100, यह होना चाहिए था, 7.14, पर इन्होंने न, divided by 100 करके लिख दिया है, इसका मतलब सर, यह हुआ, हाँ, इसका मतलब यह हुआ कि सबको हम divided by 100, last में कर लेंगे, और actual return भी percentage में दिया, और risk premium भी percentage में दिया, पर trainer ratio percentage में नहीं दिया है, या तो आपको trainer ratio को सुधार ना होगा, इसको into 100 कर दो, या फिर सबको divided by 100 कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ा, answer ही किया आएगा, okay, सबसे बड़ी समस्या है, यह risk premium क्या है, यह market risk premium है, या equity risk premium है, जिनोंने मुझसे class किया है, और ढंक से पड़ा, उसको मालूम है, मैंने यह question कर वा चुको, sir, equity risk premium है, कि market risk premium है, equity risk premium समझते हैं, क्या होता है, जितना आपने कमाया, minus RF, मतलब RP minus RF, risk premium, और sir, market risk premium क्या होता है, RM minus RF, equity risk premium है कि market risk premium है, और अगर कहने हों कि equity risk premium है, तो smart का है कि growth का है, दो mutual fund है रहा है, और यहाँ कहीं भी market risk, premium नहीं लिखा है, IC AI ने दोनों ही तरीके से गर रखा, लेकिन मुझे, मुझे अगर जवाब देना होता है, तो मैं इसको market risk premium मानता, क्योंकि यह बीच में लिखा है, मैं इसको RM minus RF मानता, एक RM minus RF, पहले नंबर पर क्या बोला है, बीटा, दूसरे नंबर पर क्या बोला है, risk free और तीसरे नंबर पर security market line, सर, trainer ratio दिया है, उसकी मदद से हम RM minus, trainer ratio क्या होता था, सर, trainer ratio होता था, RP minus RF divided by बीटा, तो सर, हमको बीटा चाहिए नहीं यार, उसकी बीना काम नहीं चल सकता, अलफा दिया है, अलफा दिया है, अलफा का formula है, चलो करते हैं, अलफा से start करते हैं, देखो मैंने जो करवाया है, मैं भी यहां concept नहीं कर वा सकता है, मैंने किया कैसी यह बता रहा हूँ, अलफा दिया हूँ, सबसे पहले में ट्रेन, यहीं पर आ जाते हैं, यहीं से start किया, सुनना दिया हैं, सॉलूशन करवा रहा हूँ, अलफा दिया है, तो मैंने अलफा ऐसे, सर, divided by 100 करके लिख सकते थे, लिख सकता था, पर मैंने का, नहीं लिखता, मैंने 1.10 किया, कोई दिक्कत की बात नहीं है, और अलफा का फॉर्मूला था, आर पी माइनस आरी, और आर पी दिया है, 8.50%, तो इससे आरी निकल गया, 7.40, यह आरी हमेसा किसके, आरी या केई जो बोलना बोलो, केई बोलना आपको ज़्यादा अच्छा लगता तो केई बोल सकते, तर यह तो निकल गया CAPM के सबसे, अब मैंने का चलो या CAPM का equation बनाते है, CAPM का equation है, RE या KE निकलने का RF, MRP और MRP दिया है, मैंने कहा इसको मैंने MRP ले लिया, और RE मालूम है, RF और बीटा नहीं मालूम, कोई दिक्कत नहीं, अब देखो मैंने equation के साथ खेला है, तर RF इधर आ ग 0.40-4 बीटा, मैंस आपको आता है, अब मैं यूज करने वाला हूं किसका trainer ratio, trainer ratio का फोर्मुला क्या है भाई, sir, trainer ratio का फोर्मुला, RP-RF divided by बीटा, अब ध्यान से समझे ला, यहीं खेल है, trainer ratio में जो उठा रहा हूं न, trainer ratio 0.0714 उठा रहा हूं, तो मैंने लिखा 0.0714, कोई दिक्कत नहीं, नहीं, sir, RP 8.5% था न, उसको मैंने divided by 100 कर दिया, sir, यहां कोई दिक्कत नहीं, और RF का value मैंने कहां से उठाया, यहां से उठाया, बस इसको मैंने divided by 100 किया, और इसको भी divided by 100, इसको भी divided by 100 किया, sir, हम into 100 कर सकते कि, इसको into 100 कर दो, तो इसको जैसी की बैसे लिख ले, इस equation को solve करने के लिए, बीटा को यहां multiply किया, बाकी सब आपको पता है, और बीटा आ गया 0.35, इसका, माट का, और बीटा को मैंने CAPM equation में डाल दिया, उससे क्या निकल गए, RF, और अगर RF निकल गया, तो फिर मैंने इससे security market line drive कर दी, ऐसी growth का भी निकल लेना, और growth का भी RF कितना आएगा, RF उतनी है जाएगा, 6%, चाहो तो सीधा, जो इसका निकला, वो इसका कर सकते, पर growth का भी वैसी कर देना, answer आजाए, यह कोशन था, मैंने आपको homework दिया था, आपसे बना नहीं होगा, और IC AI ने दो alternative दे रखा है, एक में उसने, जो है, उसको, यह alternative नहीं है, हमारा यहां काम खतम हो चुका, मैं alternative solution नहीं कर बहुत, working note आप देख ले न, जरोत पड़ेगी तो, ठीक है सर, एक यह question आपको करना है, एक question number two, सर, इसमें आप ज्यादा time तो नहीं लोगी, नहीं लोगा, कतम करूँगा जलती से, एक यह आया था, MTP अप्रेल 2023 में, 23, को efficient of determination कसम से, यह मैंने नहीं पढ़ाया होगा, ऐसा हो ही नहीं सकता, और derivation भी समझाया है, जब मैं systematic risk और unsystematic risk पढ़ा रहा था, कहीं देखना है, तो systematic, unsystematic risk में देख लेना, portfolio में, sorry, portfolio में systematic, unsystematic, तो सर, यह क्या है, यह है, coefficient of determination और formula बनता, systematic risk divided by total risk, पर फिर भी, बच्चों को ऐसा है, कि नहीं सर, correlation निकाल सकते है, कि बिलकुल 0.3025 को square root कर देंगे, तो correlation कितना आ गया, 0.55, RF दिया कितना, 9%, RF, rank the fund S पर sharp ratio, sharp ratio कैसे निकालते थे, सर, RP minus RF divided by standard deviation, और trainer ratio में क्या होता था, सर, RP minus RF divided by क्या करेंगे, बीटा, RP ये दिया है, 7% में इसके बात कर रहा हूँ, growth की, सर, 7% दिया, RP, और RF तो 9 दिया है, सर, ये भी होगा है, negative आएगा, मतलब, सर, standard deviation कैसे लाएगे, भाई, साब covariance, सरी, variance दिया है, तो variance को square root करोगे, तो standard deviation आ जाएगा, सर, ये तो हो गया, और सर, बीटा कैसे लाएगे, बीटा, ये देखो, ये market का standard deviation निकल सकता, square root करके, ये इसका, तो standard deviation of growth divided by standard, और इससे correlation दिया है, तो बीटा निकल जाएगा, ये ना, हो जाएगा, सर, simple question था, ये नहीं भी करवंगवा, तो हो जाता है, सर, question number one, तो हम नाजा ने कितनी बार किये भाई, इसमें cash special है, याद रखो, सावधान हो जाओ, सावधान, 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 अप्रिल दो हजार चूबिस या मार्च दो हजार चूबिस मुझे याद नहीं, तर ये तो टी वाई के बिट्टे भूल जाओ, ये question मैंने कहीं से उठाया, पर समझू, जब भी, सिर्फ इस question की बात करो, इस type के question, और कोई दूसरे questions की बात नहीं करूंगा, ऐसे questions जिसमें dividend plan हो, bonus plan हो, और फिर याद करो, फिर हम एक table बनाते थे, सिर्फ इसी type के question की बात करों, सिर्फ इसी type के question, मैं हम से क्या बोलते थे, effective yield निकालने के लिए, इस effective yield और effective yield हम ऐसे निकालते थे, कि ये है, इतना तो इतना हमने कमाया, 5 साल का तो 1 साल का कितना, हला कि इसको effective yield नही आप से, annualized return बोला जाता है, ये जो निकला, ये क्या निकला, holding period return, 5 साल का, divided by 5 कर दिया, तो annualized return निकला, इसको effective yield नहीं बोला जाता है, effective yield कभी भी, CAGR होता, compounded annual growth rate, compounded होना चाहिए, ये तो simple average निकाल रहा है, पर हम क्या करते थे, हम क्या करते थे, चलो ना भाई, हमको क्या क पर मैंने का, ऐसे कर रहा है, तो ऐसी कर दो, tension खता, okay, तो सर, ऐसे कर सकते है कि, कर सकते हो, लेकिन अब सुन ना देहां से, अप्रेल दोहजार चोबीस की MTP में, कोशन डाला हुआ, जिसमें, effective yield मांगा था, IACI ने ये भी किया, और उसके बाद ये भी किया, ये क्या चीज़े हो, मैं समझा दूँगा, ये भी किया, तो सर, अभी भी तो किया, बिटे, अभी alternative में कर रखा है, alternative, लेकिन MTP में जो डाला था, वो compulsory किया था, मतलब, ये आपको करना ही करना पड़ेगा, किसी भी हालत में, तो भाई साब, मैं आपसे बोल रहा हूँ, यहां जाकर नहीं रुकोगे, और भी काम करना पड़ेगा, आपको compounded rate से निकालना पड़ेगा, सर उसके दो तरीके है, dirty power, कि सर दो लाख रुपए आज लगा रहे हो, 1 प्लस आर पावर 5, तो आज आएगा 239 003.17, ऐसे भी निकाल सकते थे आप, effective yield, यह है actual में effective yield, यह नहीं है, यह तो analyze return है, और दूसरा IRN method, यह दो लाख आज जा रहा है, पहले 4% से discounting करेंगे, फिर 2% से, कम ज़ाद है, यह तो आपको पता है, 3.9 है, तो मैंने on an average पहले 4% से discounting किया, यह क्या NPV निकाला, यह क्या है, पैसा जा रहा है, और जो पैसा आ रहा है, उसको मैंने 1.04, कैसे किया हो गया है, 239 003 divided by 1.04, 12345, तो यह निकाला, यह पैसा आया, यह negative NPV है, अगर negative तो मुझे rate ज़्यादा लेना पड़ेगा, और उसके हिसाब से फिर मैंने IRR method से किया, और effect yield आ गया, कितना 3.64%, कहना क्या चाहते हो, कहना simple सी बात चाहता हो, कि अगर इस type का question आया, मैं सिर्फ इसी question की बात करूँ, इसी type के, आप समझधार हो, यह बहुत सारे बच्चों का question है, यह सारा दूसरे type की भी तो question थे, जिसमे effect yield में हम effect yield दिया रहता था, आप इसको काट में सकते हैं, सर, अगर हम नहीं करते हैं, तो एक number घठेगा की, वो पता नहीं कितने number घठेगा, पर प्लीज कर ले ना, पर actual में निकाला ऐसी ही जाता है, बस इतना ही था, mutual fund में, ओके, ठीक है सर, अगले chapter पर चलते हैं, दिस्क management में एक आत question होगा, वो भी करबा देता हूं, ठीक है सर,